आज मैं आपसे बहुत ही इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाने का समय सिर्फ पाँच से सात मिनट है और बहुत बहुत कम तेल का इसमें यूज़ किया जाता है। पूरे Tips आपको समझाऊंगी ताकि आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बने। पसंद आती है वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपसे गुजरात की फेमस खांडवी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो खाने में तो मज़ेदार है ही, बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है अगर आपको परफेक्ट मेजरमेंट पता हो तो। कोई भी एक कप सेट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। तो यहाँ मैंने लिया है एक कप भर के बेसन, डायरेक्ट मिक्सी में हम ऐड कर लेंगे। सेम उसी कप से एक कप मैं ले रही हूँ दही। दही एकदम गाढ़ा वाला दही मैंने लिया है और आधा कप मैंने यहाँ पानी ले लिया है। अब इसमें डालेंगे कुछ फ्लेवर, जैसे मैं अदरक के दो तीन छोटे टुकड़े ऐड कर रही हूँ, दो हरी मिर्ची ऐड कर लूँगी, एक चम्मच हल्दी ऐड कर ले, नमक डाल दे स्वाद अनुसार। नमक आप बाद में भी बैटर को चेक करके ऐड कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दिया है हींग, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। चलिए अब इसे पीस लेते हैं, बिल्कुल भी और पानी की इसमें ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है। और अब टिप नंबर वन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कढ़ाई ले लें जिसमें भी आपको इसको बनाना है और अच्छे मोटे तले का बर्तन लीजिएगा और ठंडी कढ़ाई में आपको डालना है। ऐसे नहीं कि गैस ऑन करके फिर आप डाल रहे हैं, ठंडी कढ़ाई में बैटर डालें, इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अगर कोई मिर्ची वगैरह का टुकड़ा है तो उसे आप निकाल दें। टिप नंबर टू, आपको ये रेडी करना है इसे पकाने से पहले, यानी सिलिकॉन मैट ले सकते हैं। इसे सेट करने के लिए आप स्टील की प्लेट का यूज़ कर सकते हैं जिसे तेल से ग्रीस करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या आप कोई प्लास्टिक यूज़ कर सकते हैं। एक पलटा हमें चाहिए होगा जिससे हम इसको स्प्रेड करेंगे, तो ये आपको रेडी रखना है, बाद में ही हम कुकिंग प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। तो अब मैंने इस बैटर को गैस पे रख दिया है। और टिप नंबर थ्री, आपको लो फ्लेम पे इसे पकाना है, कंटिन्यूसली चलाते जाना है। इस टिप का ज़रूर आप ध्यान दें, ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है। तो अगर आप सिंगल पर्सन हैं, आपके पास कोई और हेल्प नहीं है, तो आप छोटी क्वांटिटी में यानी छोटे बैचेस में बनाएं, बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं बनाइएगा, अदरवाइज़ हैंडल नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है। तो इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी इसको छोड़िएगा नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, बैटर गाढ़ा होने लग गया है। हार्डली पाँच मिनट लगेंगे फ्रेंड्स, बट इसे पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और किस हद तक पकाना है ये मैं आज आपको बताऊँगी। ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है, ये देखिए। तो आप क्या करिए, छोटी प्लेट पे इस तरह से स्प्रेड करके देखें। अब इस स्प्रेड किए हुए बैटर को कम्प्लीटली ठंडा होने दे, उसके बाद ही चेक करें। जल्दबाजी में चेक करेंगे तो वो ठीक से नहीं होगा। तो देखिए ये ठीक से सेट नहीं हुआ है अभी, तो मैं इसे और एक मिनट के लिए चलाऊंगी। अब मैंने फिर से इसे स्प्रेड कर लिया है, ये देखिए, और इसे ठंडा होने देते हैं और फिर चेक करते हैं हम। ये अच्छी तरह से पील हो जाना चाहिए, कोई तेल वगैरह से ग्रीस नहीं करनी है आपको प्लेट को, अदरवाइज़ ठीक नहीं बनेगी ये खांडवी। तो यहाँ देखिए ये ठंडा हो चुका है, ये देखिए अब ये पील होना शुरू हो चुका है, यानी ये परफेक्टली डन है, ये देख सकते हैं आप। तो बस इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं गैस को ऑफ कर लेती हूँ, क्योंकि गर्म है तो ये और भी थोड़ा-थोड़ा कुक होता रहेगा। तो हम फटाफट से इसे स्प्रेड कर लेते हैं थाली पर। थाली पर मैंने कोई ऑयल नहीं लगाया है, डायरेक्टली आप थाली के पीछे के साइड इस तरह से स्प्रेड करें। और एक बात का यहाँ ध्यान रखें, ये टिप भी याद रखें, इसे जितना पतला हो सके उतना पतला आप स्प्रेड करें। अगर आप इसे थोड़ा मोटा थिक स्प्रेड करेंगे तो जब आप रोल करेंगे ना तो उसमें क्रैक्स आ जाएंगे, वो टूटने लगेंगे, ठीक से रोल नहीं होंगे, लचीलापन नहीं आता अगर मोटा रहेगा तो। तो जितना हो सके आप इसे पतला करें और हाथ अभी फास्ट चलाएं क्योंकि बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है फ्रेंड्स, इसलिए आपको सारी तैयारी पहले ही करके रखनी है। तो पूरा सिलिकॉन मैट पे भी मैंने अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर लिया है। ऐसा नहीं कि आप एक ही डायरेक्शन में इसे स्प्रेड करें, आप थोड़ा वर्टिकल थोड़ा हॉरिजॉन्टल इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। बस आपको इवन करना है और हाथ आपको यहाँ फटाफट चलाने हैं। अब इसे हम ठंडा होने देते हैं, पाँच से सात मिनट लगेंगे फ्रेंड्स इसे ठंडा होने में, जल्दी से सेट हो जाता है। तो चलिए वेट करते हैं ठंडा होने तक। तब तक मैंने यहाँ धनिया चॉप कर लिया था, तो धनिया को थोड़ा सा ऐड कर लूँगी इसके ऊपर। और कोकोनट को ग्रेट कर लिया था, फ्रेश कोकोनट का यहाँ यूज़ कर रही हूँ, ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है इस रेसिपी में। अब इसकी कटिंग करते हैं, तो जितना आपको बड़ा रोल चाहिए उस हिसाब से आप यहाँ कट लगा सकते हैं। ये देखें, इस तरह से आप कट लगाएं और इसे रोल करें। तो नीचे के साइड से पहले थोड़ा सा स्क्रेप करें और हल्के से आप इसे रोल करते जाएं। ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारी जो खांडवी है वो बन जाएगी। ये देखिए अच्छी तरह से रोल करें ताकि अंदर भी, अ, जो कोकोनट और धनिया का फ्लेवर है वो आएगा। ये देखिए परफेक्ट रोल बना है, बस नीचे से थोड़ा सा स्क्रेप करना होगा और इसे आप गोल गोल घुमा लें, है ना। बहुत ही ईजी रेसिपी, परफेक्ट मेजरमेंट के साथ अगर आप रेसिपी बनाते हैं ना तो वो रेसिपी ख़राब होने की गुंजाइश ही नहीं रहती, एकदम परफेक्ट बनती है रेसिपी। मेरे चैनल पे आपको रेसिपीज़ भी Tips के साथ मिलती हैं, तो बिना स्किप किए वीडियो देखिएगा, पसंद आए तो दूसरों को शेयर करना ना भूलें। तो देखिए हमारी गोल गोल खांडवी रेडी है। क्या आपको पता है इसका एक और नाम है? ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, लास्ट में मैं आपको वो भी बताऊंगी। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ तक हमने एक भी बूंद तेल का यूज़ नहीं किया है। ऊपर से धनिया और फ्रेश ग्रेटेड कोकोनट ऐड कर लेंगे। अब एक तड़का प्रिपेयर करते हैं, उसके लिए थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए इसमें राई ऐड कर लेंगे, साथ ही में कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेते हैं। और येस, हींग डालना ज़रूरी है, थोड़ा सा हींग डालेंगे और करी लीव्स ऐड करते हैं। That's it. छोटा सा सिंपल सा तड़का है जो इस पे लगाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। वैसे आप इसे प्लेन भी एंजॉय कर सकते हैं, अगर आप डाइट कर रहे हो तो आप तड़का ना लगाएं।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बहुत बहुत कम तेल में, कम सामान में, कम समय में अगर रेसिपी बन रही है तो बनाइए ना। गुजरात की फेमस खांडवी, जिसे पातोड़ी भी कहते हैं, ये आप ज़रूर ट्राई करें। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे तो रेसिपी भी एकदम परफेक्ट बनेगी। आके आपके फीडबैक भी दीजिएगा। तब तक के लिए friends, like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.